Welcome back everyone. Practice set number ये 198 है, UPPSC PCS के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस प्लस Current Affairs के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 198 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका, और इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर उस पर कॉल या WhatsApp करके। तो क्वेश्चन नंबर 1 कई बार टेस्ट सीरीज़ में देखा होगा आपने, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे ये मनाया जाता है 22 को, 22 मई को, ठीक है, 22 मई को हर साल। तो अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस हर साल जो है 22 मई को मनाया जाता है। तो ए करेक्ट है इसका आंसर। ये नंबर इस पर कॉल या WhatsApp करके फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। द्वीपों का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म 10 डिग्री चैनल द्वारा एक दूसरे से अलग होता है? बहुत पूछा गया है प्रश्न एग्जाम में। 10 डिग्री चैनल अलग करता है अंडमान और निकोबार को, ए है इसका आंसर। देखिए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के सबसे दक्षिणी भाग ग्रेट निकोबार का जो क्षेत्रफल है वो 9 से 10 वर्ग किलोमीटर है। और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बंगाल की पूर्वी खाड़ी में लगभग 836 द्वीपों का एक समूह है, जिसके दो समूह 150 किलोमीटर चौड़े 10 डिग्री चैनल द्वारा अलग किए जाते हैं। और चैनल के उत्तर में अंडमान द्वीप और दक्षिण में है निकोबार द्वीप समूह। देखिए ग्रेट निकोबार द्वीप के दक्षिणी सिरे पर स्थित है इंदिरा पॉइंट, भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है। यह इंडोनेशियाई द्वीप समूह से, इंडोनेशियाई द्वीप समूह के उत्तरी द्वीप से 150 किलोमीटर से भी कम दूरी पर है और इसमें 1,03,870 हेक्टेयर अद्वितीय और संकटग्रस्त उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो शामिल है। यह एक संबद्ध, बहुत संबद्ध पारिस्थितिकी तंत्र है जिसमें आपको मिलेंगे एंजियोस्पर्म, फर्म, जिम्नोस्पर्म, ब्रायोफाइट्स की 650 प्रजातियां। देखिए जीवों के संदर्भ में यहाँ 1800 से अधिक प्रजातियां हैं, जिनमें से कुछ इस क्षेत्र के लिए स्थानिक हैं। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। Survival, uh, survival of the richest the India story के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। इसे नीति आयोग द्वारा जारी किया गया है और रिपोर्ट में भारत में लैंगिक असमानता पर भी प्रकाश डाला गया है। कौन सा करेक्ट है इसमें? Survival of the richest the India story Oxfam ने जारी किया इसको, नीति आयोग ने नहीं। और इस रिपोर्ट में भारत में लैंगिक असमानता पर भी प्रकाश डाला गया है। तो करेक्ट है केवल दूसरा वाला स्टेटमेंट, पहला वाला इनकरेक्ट है।
तो ऑक्सफैम की रिपोर्ट है ये, ना कि नीति आयोग की। Survival of the richest the India story के अनुसार भारत में सबसे अमीर यानी एक प्रतिशत आबादी के पास देश की कुल संपत्ति का चालीस प्रतिशत से अधिक हिस्सा है, जबकि एक साथ वर्ष 2012 से 21 के दौरान नीचे की आबादी, आधी आबादी जो है नीचे की, उसकी संपत्ति में हिस्सेदारी मात्र तीन प्रतिशत है। रिपोर्ट में भारत में लैंगिक असमानता पर भी प्रकाश डाला गया, तो दूसरा वाला स्टेटमेंट करेक्ट हो करेक्ट हो गया। पहला इनकरेक्ट है क्योंकि नीति आयोग लिखा था वहाँ पर, जिसमें कहा गया है कि पुरुष श्रमिकों द्वारा अर्जित प्रति एक रुपये के मामले में महिला श्रमिकों को केवल तिरसठ पैसे मिलते हैं बस। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर पर, ये General Science का प्रश्न है। नाभिकीय रिएक्टर में जो भारी जल होता है यानी डी टू ओ, क्या काम है उसका? न्यूट्रॉन की गति को बढ़ाना, रिएक्टर को ठंडा करना, परमाणु अभिक्रिया को रोकना या न्यूट्रॉन की गति को धीमा करना। मॉडरेटर के रूप में काम करता है ये, यानी न्यूट्रॉन की गति को धीमा करना, इसका आंसर हो जाएगा ये। तो भारी जल यानी डी टू ओ, जिसे ड्यूटीरियम ऑक्साइड भी कहा जाता है, ड्यूटीरियम से बना जल है, ठीक है, यानी हाइड्रोजन समस्थानिक से बना हुआ जल होता है, जिसका द्रव्यमान सामान्य जल यानी एच टू ओ से दो गुना होता है। भारी जल प्रकृति में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, हालांकि यह सामान्य जल की तुलना में बहुत कम होता है और यह आमतौर पर परमाणु रिएक्टरों में न्यूट्रॉन मॉडरेटर के रूप में प्रयोग किया जाता है ताकि न्यूट्रॉन की गति को धीमा किया जा सके। एक दिवस है राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस, कब मनाया जाता है ये? ये मनाया जाता है सोलह जनवरी को, ठीक है, हाल ही में मनाया गया, ये है इसका आंसर पिछले मंथ। तो हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के अवसर पर यानी सोलह जनवरी को स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक का समापन नेशनल स्टार्टअप अवार्ड्स 2022 के साथ हुआ। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 उन स्टार्टअप और समर्थकों को प्रदान किए गए जिन्होंने भारत के विकास में क्रांति लाने हेतु महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और स्टार्टअप इंडिया ने championing the billion dollar dream विषय पर उद्योग केंद्रित वेबिनार का आयोजन किया। तो 16 जनवरी का नाम याद रखिएगा, 16 जनवरी की दिनांक। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। स्काई हॉक क्या है ये? ड्रोन है, लड़ाकू विमान है, कंप्यूटर वायरस है, इनमें से कोई नहीं। स्काई हॉक ड्रोन है ये। देखिए भारत का पहला फाइव जी सक्षम ड्रोन है ये, ठीक है, भारत का पहला फाइव जी सक्षम ड्रोन जो है विकसित किया गया है, जो वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग में सक्षम है। वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग की सुविधा के कारण इसे टेक ऑफ या लैंडिंग हेतु किसी विशेष रनवे या ट्रैक की आवश्यकता नहीं होती। इस ड्रोन को स्काई हॉक नाम दिया गया है, जिसका उपयोग रक्षा और चिकित्सा अनुप्रयोगों के अलावा अन्य क्षेत्रों में किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 का आयोजन किस राज्य में किया गया? इनमें से राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 कर्नाटक में आयोजित किया गया।
देखिए, इस वर्ष यानी 2023 में राष्ट्रीय युवा महोत्सव 12 से 16 जनवरी 2023 के मध्य कर्नाटक के हुबली में आयोजित किया गया और राष्ट्रीय युवा महोत्सव का विषय विकसित युवा विकसित भारत है और इस महोत्सव का आयोजन युवाओं को जागरूक करने के साथ साथ उन्हें राष्ट्र निर्माण की दिशा में प्रेरित करने के लिए प्रत्येक वर्ष किया जाता है, every year. Question number eight पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किस स्थान पर सोमपेन ट्राइब पाई जाती है? सोमपेन जनजाति कहाँ मिलेगी आपको यहाँ पर? ये अंडमान निकोबार की जनजाति है, यानी निकोबार द्वीप समूह से ही हो जाएगा इसका आंसर डी। तो शोमपेन या शोमपेंग जनजाति अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है और यह इस द्वीप की जो है प्रमुख जनजाति है। इसके अतिरिक्त यहाँ आपको ओंग जनजाति, जारवा जनजाति और सेंटिनलीज जनजाति मिलेगी। नीलगिरी की पहाड़ियों में टोडा जनजाति मिलेगी। स्पीति घाटी में आपको किन्नर, गफी और पंगवाल जनजाति मिलेंगी। लद्दाख की प्रमुख जनजातियों की बात करें तो बल्ती जनजाति, बेडा जनजाति, यांग्या जनजाति और गुर्रा जनजाति मिलेगी। बाकी अंडमान निकोबार द्वीप समूह की जो है छः प्रमुख जनजातियां हैं। सेंटिली है, ठीक है, जारवा जनजाति है, ग्रेट अंडमानी जनजाति है, ओंगे है, सोमपेन है और निकोबारी जनजाति है। ठीक है, ये पूछी गई थी इसलिए डी करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आपातकाल लगाया गया था, नए चुनाव हुए थे और जनता पार्टी की सरकार बनी थी? और ये जो पंचवर्षीय योजना है बहुत पूछी जाती है एग्जाम में। बताइए कौन सी है, पांचवी, चौथी, तीसरी, दूसरी? ठीक है, गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था इसमें, आपको कुछ याद आया? पांचवी पंचवर्षीय योजना, इसका आंसर हो जाएगा ए। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना की अवधि है उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर। इसने रोजगार बढ़ाने और गरीबी उन्मूलन यानी गरीबी हटाओ पर जोर दिया। वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में विद्युत आपूर्ति अधिनियम में संशोधन किया गया, जिससे केंद्र सरकार विद्युत उत्पादन और पारेषण के क्षेत्र में प्रवेश कर सकी। क्या क्या हुआ और इसमें भारतीय राष्ट्रीय जलमार्ग, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली की शुरुआत की गई थी। इस योजना के पहले वर्ष में शुरू किया गया न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम यानी मिनिमम नीड्स प्रोग्राम एमएनपी, जिसका उद्देश्य बुनियादी न्यूनतम आवश्यकताएं प्रदान करना था। ठीक है, एमएनपी को यानी मिनिमम नीड्स प्रोग्राम को यानी न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम डीपी धर द्वारा तैयार किया गया था। और लक्षित विकास दर इस पंचवर्षीय योजना में चार दशमलव चार प्रतिशत और वास्तविक विकास दर कितनी थी, चार दशमलव आठ प्रतिशत। और वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में नवनिर्वाचित जनता पार्टी की सरकार ने इस योजना को खारिज कर दिया। तो चौहत्तर से अठहत्तर की है, इसलिए डी वाला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा, मतलब ए वाला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जनता पार्टी की सरकार बनी चलिए क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। पंक, भारत में पंक ज्वालामुखियों यानी मड वोल्केनोज का एकमात्र ज्ञात उदाहरण निम्नलिखित में से, निम्नलिखित द्वीपों में से किसमें स्थित है? निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, सुंदरबन डेल्टा, बाराटांग द्वीप, मड वोल्कानोज। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बाराटांग द्वीप। देखिए बाराटांग द्वीप जो है भारत में पंक ज्वालामुखी यानी मड वोल्कानोज का एकमात्र ज्ञात उदाहरण है। इन पंक ज्वालामुखियों में छिटपुट तरीके से विस्फोट होता रहता है। वर्ष 2005 में हुए ज्वालामुखी विस्फोट का विश्लेषण करने पर अनुमान लगाया गया कि ये विस्फोट वर्ष 2004 में हिंद महासागर में आए भूकंप से संबंधित थे। ठीक है, एक साल पहले जो भूकंप आया था। बाराटांग जो द्वीप है वो अंडमान द्वीप समूह का एक द्वीप है। यह उत्तर और मध्य अंडमान प्रशासनिक जिले के अंतर्गत आता है, जो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के भारतीय संघ क्षेत्र का हिस्सा है। इसे रांची वालस द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। एक पंक ज्वालामुखी पंक गुंबद मिट्टी, पानी एवं गैसों के विस्फोट से निर्मित एक भूआकृति है, यानी मड वोल्केनोज। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। ये Polity का प्रश्न है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की उद्घोषणा करनी है तो निम्नलिखित में से कौन से परिणामों का होना आवश्यक नहीं है, पूछ रहा है। ठीक है, राज्य विधानसभा का विघटन हो जाना चाहिए, राज्य के मंत्री परिषद का हटाया जाना, स्थानीय निकायों का विघटन। नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। मतलब ये आधार नहीं हो सकता किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने का। 356 की बात हो रही है। ठीक है, यानी राज्य की सभी जो संवैधानिक कार्य हैं वो केंद्र सरकार के अधीन आ जाते हैं। तो राज्य विधानसभा का विघटन इसका आधार नहीं है, ना ही स्थानीय निकायों का विघटन इसका आधार है। लेकिन राज्य के मंत्रिपरिषद अगर भंग हो जाती है, यह इसका आधार है। तो नहीं है पूछा है तो इसलिए एक और तीन हो जाएगा। ठीक है, जो है पूछा होता तो केवल दो होता, केवल दो वाला, लेकिन ऑप्शन नहीं है यहाँ पर। ठीक है, क्योंकि एक और तीन सही होना है इसलिए। तो राष्ट्रपति शासन संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के माध्यम से केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सलाह पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। राष्ट्रपति शासन का तात्पर्य क्या है? राज्य सरकार के निलंबन और संबंधित राज्य में प्रत्यक्ष रूप से केंद्र का शासन लागू होना। इसे राज्य आपातकाल या संवैधानिक आपातकाल के नाम से भी जाना जाता है। देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन लगाने का अधिकार है। ठीक है, राष्ट्रपति को राष्ट्रपति शासन लगाने का अधिकार है यदि राष्ट्रपति इस बात से कॉन्फिडेंट है कि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है कि राज्य सरकार जो है संवैधानिक प्रावधानों के अनुरूप अपने आप को असमर्थ समझती है शासन करने में, तो राष्ट्रपति राज्य के राज्यपाल की रिपोर्ट के आधार पर या दूसरे ढंग से, यानी राज्यपाल के विवरण के बिना भी प्रतिक्रिया व्यक्त कर सकता है। और राष्ट्रपति शासन यानी प्रेसिडेंट रूल का प्रभाव राष्ट्रपति शासन लागू होने पर राष्ट्रपति को निम्नलिखित शक्तियाँ प्राप्त होती हैं। कौन-कौन सी शक्तियाँ प्राप्त होती हैं राष्ट्रपति को जब किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लग जाता है? तो पहली, वह राज्य सरकार के कार्यों को अपने हाथ में ले लेता है और उसे राज्यपाल तथा अन्य कार्यकारी अधिकारियों की भी शक्तियाँ प्राप्त हो जाती हैं। वह घोषणा कर सकता है कि राज्य विधायिका की शक्तियों का प्रयोग तथा निर्वहन संसद द्वारा किया जाएगा, लेकिन राज्य विधानसभा का विघटन नहीं होता है। ठीक है, जो ऑप्शन में था। वह ऐसे सभी कदम उठा सकता है जिसमें राज्य के किसी भी निकाय या प्राधिकरण से संबंधित प्रावधानों को निलंबित करना शामिल है। ठीक है, राष्ट्रपति शासन लागू होने पर स्थानीय निकायों का विघटन नहीं किया जाता, तो एक और तीन वाला ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, ये दोनों चीज़ें होने से राष्ट्रपति शासन नहीं लगता है। बारहवां प्रश्न, हाल ही में चर्चा में रहा कल्याणी फेरेस्टा निम्नलिखित में से क्या है? रोगाणुरोधी टीका है, एक नवीन कृषि प्रणाली है, भारत का पहला ग्रीन स्टील बॉन्ड है या खगोलविदों द्वारा खोजा गया एक नया एक्सोप्लैनेट। कल्याणी फेरेस्टा क्या है इनमें से बताइए। कल्याणी फेरेस्टा है भारत का पहला green steel bond, option number D. देखिए, इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने 20 सितंबर को नई दिल्ली में भारत के पहले green steel bond Kalyani Ferrista का शुभारंभ किया और अपनी तरह के पहले इस्पात का विनिर्माण पुणे की स्टील कंपनी कल्याणी ग्रुप ने किया है। इसके लिए नवीकरण ऊर्जा स्रोतों का उपयोग किया गया है और इस्पात विनिर्माण की इस प्रक्रिया में पर्यावरण में कार्बन उत्सर्जन नहीं होता है। इस्पात मंत्री का कहना है कि यह इस्पात उद्योगों में एक क्रांतिकारी परिवर्तन है। ग्रीन स्टील के विनिर्माण को जारी रख के जो है भारत इस क्षेत्र के देशों में अग्रणी हो गया है। ठीक है, कार्बन उत्सर्जन को समाप्त करने का लक्ष्य हासिल करने को प्रतिबद्ध है और भारत द्वारा ग्रीन स्टील का विनिर्माण कई देशों के लिए प्रेरणा का स्रोत बनेगा और इसके विनिर्माण तथा इस्पात उद्योग को कार्बन मुक्त बनाने की दिशा में अग्रसर होगा। इस टेस्ट का पीडीएफ भी आप प्राप्त कर सकते हैं पेड ग्रुप से। अगर कुछ आपको समझ में नहीं आता है तो दो तीन बार पढ़ सकते हैं, बाकी तो पॉज कर सकते हो, रिवाइंड फॉरवर्ड करके भी देख सकते हो। लक्षद्वीप के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? लक्षद्वीप से रिलेट करते हुए चार स्टेटमेंट है। लक्षद्वीप के अंतर्गत कुल तीन उपद्वीप समूह शामिल हैं। ठीक है, मलयालम इसकी राजभाषा है और पिट्टी द्वीप में एक पक्षी अभ्यारण्य है। यहाँ पिट्टी द्वीप होगा, उसमें एक पक्षी अभ्यारण्य है। तीसरा स्टेटमेंट ये कहना चाह रहा है। और यहाँ के स्थानीय लोग जो है वो महल बोली बोलते हैं। भारत का केंद्र शासित प्रदेश, महत्वपूर्ण केंद्र शासित प्रदेश के संदर्भ में ये चारों के चारों स्टेटमेंट सही हैं। डी है इसका आंसर, वन टू थ्री फोर। तो लक्षद्वीप जो है बत्तीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है।
जिसमें कुल छत्तीस द्वीप हैं। कितने? छत्तीस द्वीप हैं और यह एक प्रशासन के माध्यम से सीधे केंद्र के नियंत्रण में होता है। लक्षद्वीप के अंतर्गत कुल तीन उपद्वीप शामिल हैं। कौन कौन से? अमीन दीबी द्वीप समूह और लेकाडाइव द्वीप समूह और मिनिकाय द्वीप समूह। देखिए, अमीन द्वीप जो द्वीप समूह है वो सबसे उत्तर में है, जबकि मिनिकॉय द्वीप समूह सबसे दक्षिण में है। यहाँ के सभी छोटे द्वीप जो हैं प्रवाल मूलक हैं और चारों तरफ से फ्रीजिंग रीफ से घिरे हुए हैं। लक्षद्वीप की राजधानी कवरत्ती यहाँ का प्रमुख शहर है और पिट्टुई द्वीप में एक पक्षी अभ्यारण्य है और यह एक निर्जन द्वीप है। ठीक है, अब देखिए यहाँ की तिरानवे प्रतिशत से अधिक आबादी जो है वो स्वदेशी है, जिनमें मुस्लिम धर्म के अधिकांश सुन्नी संप्रदाय के सफ़ी पंथ से संबंधित हैं। यहाँ के सभी द्वीपों मिनिकॉय को यदि छोड़ दें तो मलयालम भाषा बोली जाती है और यहाँ के स्थानीय लोग महल बोली बोलते हैं, जो दिवेही लिपि में लिखी जाती है महल बोली, और ये जो है मालदीव में भी बोली जाती है महल बोली, मालदीव में। देखिए, सभी स्वदेशी आबादी को उनके आर्थिक और सामाजिक पिछड़ेपन के कारण अनुसूचित जनजाति में अनुसूचित जनजाति के रूप में वर्गीकृत किया गया है यहाँ की। और इस केंद्र शासित प्रदेश में लक्षद्वीप में कोई भी अनुसूचित जाति नहीं है, यानी एससी आबादी नहीं है, केवल जनजाति है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। आहार नली में अंगों द्वारा स्रावित कौन सा रस जो है वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? इनमें से वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है बाइल जूस और पैनक्रियाटिक जूस, यानी पित्त रस और अग्नाशय रस। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। ठीक है, पित्त रस हो गया बाइल जूस, अग्नाशय रस हो गया पैनक्रियाटिक जूस। देखिए, अंगों द्वारा स्रावित पित्त रस, अग्नाशय रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पित्त रस जो है यकृत यानी लीवर के द्वारा स्रावित होता है और इसमें किसी प्रकार के एंजाइम नहीं होते। पित्त रस भोजन को क्षारीय बनाने में वसा अणुओं को तोड़ने में सहायता करता है और अग्नाशय रस जो है वो अग्नाशय द्वारा स्रावित होता है, यानी पैनक्रियाज से। ठीक है, पैनक्रियाज से निकलेगा पैनक्रियाटिक जूस और इसमें एमाइलेज, ट्रिप्सिन, अग्नाशय लाइपेज, न्यूक्लिएज, एमाइलेज और लाइपेज जैसे एंजाइम होते हैं। अग्नाशय रस का जो स्राव है हार्मोन स्रावी कोलेसिस्टोकिनिन द्वारा नियंत्रित किया जाता है। अब लाइपेज की भी बात कर लें थोड़ा, तो लाइपेज वसा का पाचक एंजाइम है, लाइपेज भी वसा का पाचन करता है। टाइलिन, टाइलिन लार का पाचक एंजाइम है और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है वो भोजन के पाचन में सहायता करने के लिए मानव आमाशय यानी स्टोमक में स्वाभाविक रूप से उत्पन्न होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आज अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जलीय जंतु में गलफड़े नहीं होते? ऑक्टोपस, झींगा, क्लाउन फिश, व्हेल।
ऑक्टोपस में होते हैं, झींगे में होते हैं, क्लाउन फिश में होते हैं गलफड़े, वेल में नहीं होते। वेल एक स्तनधारी है, मैमल है, तो फेफड़ों से सांस लेगा या लेगी। तो गलफड़ा एक श्वसन अंग है जो अधिकांश जलीय जीवों में पाया जाता है। गलफड़े पानी में घुलित ऑक्सीजन को निकाल सकते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को उत्सर्जित कर सकते हैं। ऑक्टोपस हो गया, स्क्विड हो गई, क्लाउन फिश हो गई, टेडपोल हो गया, झींगा हो गया, इनमें गलफड़े पाए जाते हैं। लेकिन वेल का जो श्वसन अंग है वो है फेफड़े, यानी लंग्स, जो मानव का, जो बंदर का। तो विकल्प डी करेक्ट है। तो ये पंद्रह प्रश्न ऐड थे, इनकी प्रैक्टिस आप एक से दो बार कर सकते हो। इन सभी टेस्ट का आप पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हो। पीडीएफ मिलेगा आपको पेड टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। धन्यवाद।